हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार आप सभी को। तो आज मैं आपको सुपर टेस्टी पोहा बनाने का एकदम आसान तरीका बताऊंगा। आप इसको इजीली अपने घर पे भी बना सकते हो, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो देखिए इसका थिकनेस देखिए, इसका कलर देखिए। तो यही वो पोहा है जो आज हमने बनाया। आप इसको सिर्फ और सिर्फ पाँच से छः मिनट में इजीली अपने घर पर भी बना सकते हो। ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और उतना ही सॉफ्ट रहता है। देखिए तो वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए पोहा बनाने के लिए हमें लगेंगी हरी मिर्च, प्याज और हमने यहाँ पे लिया नींबू। तो सबसे पहले हम इनको अच्छी तरीके से कट कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए हमने पोहा लिया है, तो पोहा हम चार से पाँच प्लेट के हिसाब से बना रहे हैं। आप अपने हिसाब में कम ज़्यादा कर सकते हो। सबसे पहले हम पोहे को अच्छी तरीके से धो लेंगे और उसको भिगोने रख देंगे। तो दो तीन पानी से आपको पोहे को अच्छे तरीके से धो लेना है। इसमें काफ़ी ज़्यादा डस्ट वगैरह लगा रहता है जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक रहता है। तो आपको बिल्कुल दो तीन पानी से इसको अच्छे तरीके से धो लेना है। देखिए तो देखिए फ्रेंड्स, इस पानी को हम निकाल देंगे। इसके बाद और एक पानी से हम इसको अच्छे तरीके से धो लेंगे। तो देखिए हमने पानी को निकाल दिया। इसके बाद और पानी हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। तो पोहा हमने अच्छे क्वालिटी वाला लिया है, तो आप अपने हिसाब से कोई भी ले सकते हो। अच्छे तरीके से हम इसको और अच्छे मिक्स कर लेंगे और अच्छे तरीके से इसको धो लेंगे। और देखिए इसी पानी को हम निकाल देंगे और पोहे को हम बिल्कुल चार से पाँच मिनट तक भिगोने रख देंगे। उसी के साथ यहाँ पे देखिए हमने हरी मिर्च, प्याज और नींबू को अच्छी तरीके से कट कर लिया है। हरी मिर्च को आपको बिल्कुल इसी प्रकार से कट कर लेना है। इसके बाद हम लेंगे एक स्टेनलेस स्टील का पैन, इसको अच्छी तरीके से हम गर्म होने देंगे। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे फ्रेश ऑयल। देखिए ऑयल को हम अच्छे तरीके से गर्म होने देंगे और चारों तरफ पैन के चारों तरफ इसको अच्छे तरीके से हम फैला देंगे। और जो एक्स्ट्रा ऑयल है हम उसको निकाल देंगे। और जैसे ही हमारा कुकिंग ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए हम इसके अंदर ऐड, तो आप नहीं डालना चाहते हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। आप इसमें देखिए हमने इसमें पीनट्स को भी ऐड कर दिए हैं। पीनट्स आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हो। अच्छे तरीके से हम इनको भून लेंगे एक से दो मिनट तक, जब तक ये अच्छे तरीके से पक ना जाए। तो देखिए सबसे पहले आपको पीनट्स को ही अच्छे तरीके से पकने देना है। ये हमें को पोहे के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। देखिए यहाँ पे हमारा फल्ली दाना बिल्कुल पक चुका है। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे हाफ टी स्पून राई और हाफ टी स्पून जीरा। इनको भी हम अच्छी तरीके से तड़कने देंगे। और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे स्लाइस में कटे प्याज। प्याज को आपको अच्छे तरीके से पकने देना है, ज़्यादा गोल्डन टू ब्राउन नहीं करना है आपको, बिल्कुल प्याज को अस्सी परसेंट तक ही पका देना है। तो आप इसको घर पे बना रहे हो तो आप इसको इजीली होटल जैसा बना सकते हो। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है।
देखिए प्याज पकने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे हरी मिर्च जो हमने पहले से कट करके रख दिए थे। और प्याज के साथ हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट तक हम पकने देंगे। तो ध्यान रखिए आपको हरी मिर्च को ज़्यादा पकाना नहीं है, बिल्कुल इससे को भी आपको सत्तर से अस्सी परसेंट तक ही पका लेना है। और यहाँ पे देखिए हमने प्याज को ज़्यादा गोल्डन टू ब्राउन नहीं किए, प्याज को हमने बिल्कुल अस्सी परसेंट तक ही पका दिए थे। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमने इसमें हाफ टी स्पून ऐड कर दी है। अच्छे तरीके से हम इनको मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हमें थोड़े से इसके अंदर ऐड कर लेंगे मटर। तो मटर हमने फ्रोज़न के लिए, तो आप इसमें फ्रेश मटर का भी यूज कर सकते हो। अच्छे तरीके से हम इनको मिक्स कर लेंगे और हमारा पोहा भी अच्छे तरीके से भीग चुका है, हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। और प्याज, मिर्ची और मटर के साथ हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस लेवल में आपको गैस की फ्लेम थोड़ी बढ़ा देनी है और अच्छी तरीके से आपको इसको मिक्स करते रहना है, बिल्कुल इसी प्रकार से दो से तीन मिनट तक। तो आपके पास फ्रेश धनिया है तो आप इसको भी इसमें ऐड कर सकते हो। इसके बाद ऊपर से ऐड कर लेंगे हम लेमन। लेमन जूस आपको इसके अंदर ऐड कर लेना है, इससे हमारा पोहे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अच्छी तरीके से इसको एक से दो मिनट तक आपको मिक्स करते रहना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बाजर जैसा टेस्टी सॉफ्ट पोहा बिल्कुल रेडी हो चुका है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। कलर देखिए, थिकनेस देखिए। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।